क्या हर चीज़ के लिए हम सरकार को ब्लेम करें? ये सही है। माना सरकार को हमने चुना है, लेकिन सरकार के संज्ञान में कुछ चीज़ डालना एक नागरिक होने के नाते कि हमारी ज़िम्मेदारी, हमारी भागीदारी नहीं बनती है। आज जो बस दुर्घटना हुई है उत्तराखंड के मरचूला और रामनगर के बीच में, वो बेहद दर्दनाक है। नमस्कार हिंदुस्तान, स्वागत आपका मेरे चैनल जो मैं मोहन नंदिनी। जय श्री राम, जय देवभूमि उत्तराखंड। उत्तराखंड के रामनगर और मरचूला रामनगर के बीच में जो बस दुर्घटना हुई है वो कितनी दर्दनाक है। छत्तीस जिंदगियाँ अकाल मौत के मुंह में समा गई हैं। अब प्रश्न ये उठता है, सरकार ने अब कुछ कर्मचारी को सस्पेंड किया है, सरकार इससे पहले जागरूक क्यों नहीं थी? ऐसा तो है नहीं कि उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री, जो नेता हैं वो दूसरी जगह के विदेशों से आए हैं, वो भी उत्तराखंड के ही हैं। सरकार को तो जनता को जगाना पड़ता है ना, क्योंकि हम अपने वोट दे के अपनी ज़िम्मेदारी और अपनी भागीदारी से पल्ला झाड़ लेते हैं। हमें कोई मतलब नहीं बनता कि फिर क्या हो रहा है। हम रोज़ सफ़र करते हैं, उनका क्या है, वो तो कारों में सफ़र करते हैं, फिर भी हम तो बस में तो हम सफ़र करते हैं। हमने कभी इस चीज़ को नोटिस किया है कि रोडवेज़ की बस के अंदर कोई रोडवेज़ का कर्मचारी ये चेक करता है हुआ मिला है हमें कि इस बस की कैपेसिटी सिर्फ इतनी है, इस बस में इतनी ओवरलोडेड यात्री क्यों है? हम भी उसमें आते हैं, आप भी उसमें आते हैं। हमने कभी इस चीज़ पे नोट को नोट किया ही नहीं। ऐसा नहीं कि पहली बार हुआ है, कई दफ़े इस तरह के ओवरलोड होने के चक्कर में वहाँ बस दुर्घटनाएं हुई हैं। कभी किसी ने रोडवेज के विभाग को ये आ, से शिकायत नहीं की होगी कि वहाँ पे इतने खतरनाक मोड़ों में, इतने भयंकर पहाड़ों के बीच में बस ओवरलोडेड जाती है, उस बस के अंदर कोई कोई रोडवेज का कर्मचारी क्यों नहीं है? हमने कभी सरकार के संज्ञान में डालना ये ज़रूरी भी नहीं समझा, क्योंकि ये जो छत्तीस ज़िंदगी आज गई है ना, ये हमारी नहीं है, ये सरकार के भी नहीं है। दर्द तभी होता है ना जब कोई अपना जाता है। यूँ यही हमारी फितरत है, यही इंसानियत की फितरत है। कितने घर उजड़ गए होंगे, कितनों की उम्मीदें उजड़ गई होंगी, कितनों के परिवार के परिवार आज उजड़ गए होंगे, और हम उसको नियत मान के अपनी ज़िम्मेदारी से पल्ला झाड़ लेते हैं।
कृपया करके अगली बार से एक जिम्मेदार नागरिक होने की जिम्मेदारियों को निभाओ। रोडवेज़ बस के अंदर या छोटी हो या बड़ी हो, बसों के अंदर ओवरलोडेड ना हो और रोडवेज़ के अंदर खासकर कर्मचारी होना ज़रूरी है कि उसमें इतनी सीट की बस की कैपेसिटी है तो उसमें उतने होने चाहिए, उसमें एक दो यात्री भी फालतू नहीं होने चाहिए। ये उस बस के अंदर कर्मचारी का होना ज़रूरी है। ध्यान रहे कि वो बस में का ड्राइवर फ़ोन पे बात ना करे। ध्यान रहे वो कोई भी यात्री चलती बस में ड्राइवर से बात ना करे। और ओवरलोड, ओवरलोडेड बस का गिर जाना, ये पूरी सरकार की ज़िम्मेदारी बनती है, लेकिन ज़िम्मेदारी हमारी भी बनती है। हम सरकार को संज्ञान दे, हम आज तक वोट देते आए, हमने कभी सवाल ही नहीं उठाए। हमने कभी बोला नहीं जी सरकार जो कर रही है ठीक कर रही है। सरकार को क्या ज़रूरत है? कर्मचारी को क्या है? वो अपनी सैलरी लेके अपने घर पहुँच जाएँगे, उनका क्या जा रहा है? मर रहा जिनका जो मर रहा है उनका मर रहा जिनके परिवार उजड़े उनके उजड़े उजड़े हैं। जब हम सरकार को कभी संज्ञान डालते, सरकार को ये बात कभी बोलते तो उस, उस विभाग का कर्मचारी उस बसों के अंदर होता है। ये हमेशा होता है, ये आज नहीं हो रहा है। बस ओवरलोड ओवरलोडेड हमेशा ही जाती हैं, प्राइवेट भी जाती हैं, सरकारी भी जाती हैं। और ये नियम प्राइवेट वालों पे लगाना बहुत ज़रूरी है। प्राइवेट वाली बसें ज़्यादा ओवरटेक करने के चक्कर में, ओवर कॉम्पिटिशन के चक्कर में ये हादसे होते हैं। छोटे मोटे हादसे तो वहाँ पता नहीं कितने होते हैं। और इतने बड़े बड़े हादसे जब होते हैं तो हम इसको पर नियति मान लेते हैं, नियति की मर्ज़ी है जी, ये तो होता ही है। ये बोल के हम अपनी जिम्मेदारियों से भागते हैं। कृपया ऐसा ना करें। दोबारा ऐसा कुछ हो तो कम से कम सरकार के संज्ञान में ये बात ज़रूर डालो, उस विभाग को सूचित ज़रूर करो, शिकायत ज़रूर करो कि इस बस के अंदर कर्मचारी क्यों नहीं है। और ख़ासकर प्राइवेट बस बसों को, जो छोटी बसें या छोटी गाड़ियाँ चल रही हैं, उन पर भी सख्ती बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इतनी ज़िंदगियाँ अकाल मौत के मुँह में समा जाती है। अपनी तरफ़ से जागरूक होना, मानव होने के नाते ये हमारी ज़िम्मेदारी बनती है। बाकी ऊपर की नियत को हम बाद में देखेंगे जब हम अपनी ज़िम्मेदारियों को ढंग से निभा लेंगे। भगवान पीड़ित परिवारों को ये दुख बर्दाश्त करने की ताकत दे और जितने भी यात्री अकाल मौत के मुँह में समा गए हैं, ईश्वर उन्हें अपने श्री चरणों में स्थान दे।